कीटी महरा और एलविश यादव को लेकर खूब सुर्खिया चल रही है जब से एलविश विग बॉस सीजन टू के विनर बने है तब से लोग उनकी लाइफ के बारे में जादा से जादा जानना चाहते हैं लोग उनकी गर्ल फ्रेंड उनकी एक्स गर्ल फ्रेंड उनके फ्रेंड इन सब के बारे में जानना चाहते हैं और इससे अब उनकी एक्स गर्ल फ्रेंड कीटी महरा काफी जादा लाइम लाइट में आ गई हैं लोग उनकी बारे में सर्च कर रहे हैं और उन दोनों के रिष्टे को लेकर जाधा से जाधा बाते कर रहे हैं आपको बताने की हाल ही में कीर्ती महरा ने इंटरव्यू में बताया था कि उनका और Elvish का रिष्टा करीब 8-9 साल पुराना है उन दोनों ने साथ में काम करना शुरू किया था और उसके बाद उन दोनों का डेड़ साल पहले ही ब्रेक अप हुआ जिसका क्लोजर अभी तक कीर्टी को नहीं मिला है वहीं कीर्टी हाल ही में लाइव आई और उन्होंने एक साड सॉंग आया जिसे लेकर अब एलविश को जोड़ कर देखा जा रहा है दरसल कीर्टी से उनके बॉइफरेंड के बारे में उनके फैंस ने पूछना शुरू कर दिया जिसके जबाब में कीर्टी ने कहा कि फिलहाल वो सिंगल है और अभी उनका कोई बॉइफरेंड नहीं है तो वो कैसे किसी कभी नाम बता दें कीर्टी से जब उनके फैंस ने गाना गाने के लिए कहा तो कीर्टी ने गाया कि फिर मुलाकात होगी कभी जुदा हो रहे हैं कदम फिर मुलाकात होगी कभी वेल इसे अब एलविश के साथ जोड़ कर देखा जा रहा है और यह कहा जा रहा है कि अभी भी कीर्टी की दिल में एलविश को लेकर प्यार है वहीं एलविश ने अपनी गर्ल्फरिंड को लेकर भी खूब सारी बाते बिग बॉस के घर में की थी और बाहर आकर के उन्होंने इसाफ कर दिया था कि उन्होंने घर में जो भी बाते की वो कीर्टी के बारे में नहीं की है बल्कि वो अपनी गर्ल्फरिंड के बारे में की है जो की पंजाब से तालुक रखती है और जो फिलहाल सोशल मेडिया पर नहीं है वेल अब एलविश की ये कौन सी गर्फरnd है जो पंजाब की है और जिसके बारे में एलविश ने बात की है और अगर वो नहीं है तो फैंस ये चाहते हैं कि एल्विश और कीर्थी फिर से साथ आ जाएं क्योंकि उन्हें उनकी जोड़ी बेहर पसंद आती है विल क्या कहना है आपका एल्विश और कीर्थी की जोड़ी को लेकर हमें कॉमेंट्स के जरीये सरूर बताएं